हालेलूया, आमेन और बदले, आपका वचन सामर्ती है, वो हम में समा जाए और हम बदल जाएं, ईश्यू मसिजी के नाम में, आमेन प्रियम वचन कहता है, your word is a lamp to my feet and a light to my path, तेरा वचन मेरे लिए दीपक और उज्याला है, वाओ, हालेलूया, इतना अच्छा वचन है, lamp to my feet, मेरे पाओं के लिए दीपक, light to my path, मेरे पत के लिए, मेरे मार्ग के लिए उज्याला है, वाओ, आमेन पर्मेश्य का वचन आपके लिए उज्याला है और दीपक है, पर्मेश्य का वचन हमारे लिए उज्याला है और दीपक है, आमेन हालेलूया, जब पर्मेश्य का वचन खूलता है, प्रकाश होता है बजन सहीता उसका 84 चेप्टर साम्स 84 निकालिए और हम पढ़ते हैं कुल 12 पद हैं देखें आज हमें क्या सीखने को मिलता है पहले पद से हे से नाओ के यहोवा तेरे निवास क्या ही प्रीय हैं मेरा प्राण यहोवा के आंगनों की अभिलाशा करते करते मुर्चित हो चला मेरा तन मन दोनों जीवते ईश्वर को पुकार रहें वाव आमेन हालेलुया तीसरा पद हे से नाओ के यहोवा हे मेरे राजा और मेरे परमीशर तेरी वेदियों में गौरईया ने अपना घोसला और सूपा बेनी ने अपना बसेरा बनाया है वाव हालेलुया गौरईया और सूपा बेनी आदबोता है फिर से पढ़ते हैं दूसरे पद से मेरा प्राण तेरे आंगनों की अभिलाशा करते करते मुर्चित हो चला मेरा तन मन दोनों जीवते इश्वर को पुकार रहे वाव यहां पर दास मेरे खाल से कुराव विंशियों का होगा शायद क्योंकि मुझा बैल में पढ़ रहा हूं I don't know I think it's कुराव विंशी की लिखनी है यह उनने लिखा है क्या कहते हैं सेनाओ है सेनाओ के यहोवा परमेशे से कहते हैं सेनाओ के यहोवा तेरे निवास क्या ही प्री हैं यह बंदा परमेशे के निवास में गया जरूर होगा इसने आत्मा में परमेशे की प्रेजन्स को प्राप्त जरूर किया होगा जबी वो कह सक पा रहा है कि तेरे निवास क्या ही प्री हैं वाव आमेन लॉड हालेलूया तेरे निवास क्या ही प्री हैं और मेरा प्राण तेरे आंगनों की अभिलाशा करते करते मुर्चित हो चला मेरा प्राण तेरे आंगनों की अभिलाशा कर रहा है और मुर्चित हो गय वाव मेरा तन मन दोनों जीवते ईश्वर को पुकार रहे वाव यह वो शक्स है जिसने अपने तन अर्थात शरीर में मन अर्थात प्राण में दोनों में परमेश्य की उपस्तिती को जिया है आमेन क्योंकि हम जानते हैं हमारे आतमा में परमेश्य की उपस्तिती हर वक्त होती है लेकिन ये शक्स यदास कहता है मेरा तन मन दोनों जीवते ईश्वर को पुकार रहे हालेलूया आमेन प्रभू करे कि हम सब के तन मन जीवते ईश्वर को इसी प्रकार पुकारे और हम उसके आंगनों के बिलाशा करते करते मुर्चित हो जाए ऐसी भूक, ऐसी प्यास, ऐसी ललक, ऐसी लगन हमें उसके आंगनों की हो ऐसी उसकी उपस्तिटी की हो और हमें ऐसी जलन हो कि तेरी वेदियों में गौरीया ने अपना बसीरा और सूपा बेली ने अपना गोसला बना लिया है जिसमें वो अपने बच्चे रखे हालेलूया प्रभु काुचन कहता है चौ थे पद में क्या ही दन्य है वे जो तेरे भवन में रहते है तेरी स्तूती निरंतर करते रहेंगे क्या ही दन्य है वे आगे लिखा है सेला, सेला का मतलब होता है कि stop and think, सेला का मतलब होता है रुख जाओ, थोड़ा ध्यान करो, सेला का मतलब होता है कि यह जो पद तुमने पढ़ा है, उसके आगे जो सेला लिखा होता है, उसका मतलब यह होता है कि आप ठहर जाओ, आगे मत बढ़ो, शान्त होक अबर इसके विशे में विचार करो, इस पर मनन करो, थोड़ा मेडिटेट करो, थोड़ा रुक कर सोचो इसके बारे में कि क्या लिखा है तो जैसा कोड़ वन्शियों ने लिखते समय सेला लिख दिया तो अब हम थोड़ा रुख जाते हैं इस पर, ठीक है, प्रभु का वजन नहीं, जर्ती पर भी लोग हैं, जो अधिक तर वहां रहते हैं, प्रभू का उचन कहता है, क्या ही धन्य है वे जो तेरे भवन में रहते हैं, वे तेरी सुती निरंतर करते रहेंगे, भवन की उन्मंग ऐसी है भवन की जील ऐसी है भवन का एक वातेवरन ऐसा है भवनका एटमोस्फियर ऐसा है कि वहा निरनतर निरनतर अराधना स्तूति होती रहती है उनकी अरादना रुकती नहीं है, उनकी प्राण ठकते नहीं है, उनकी आत्मा ठकत नहीं होती, शमित नहीं होती, परमीशर की अरादना निरंतर करते रहते हैं, वाओ, और वियसे वो लोग बहुत दन्य होंगे, जो यहां धरती पर रहते हैं, परमीशर की भवन पर, की डेव बड़ी पर बैटते हैं, उसके भवन में रहते हैं, निरंदर उसकी स्तूती करते हैं, सच में में रिप्यूं बाद धन्य हैवे लोग जो ऐसा करते हैं, प्रबु करें आप में हम सब एक एक बच्चा, बुड़ा जवान, इस तरी पुरुष, दास दासी, सब लोग हम ऐसे हो अरादना निरंतर करते हैं, और उसके भवन में बने रहें, उसकी उपस्टी में बने रहें, हम अपनी योग तासे तो नहीं कर सकते हैं, खुदबाप हम पर दया करें, हम पर अनुग्रे करें, और यदि उसे भाए, तो वो हमें अपने करीब लेकर आए, आमीन, हालिलुया पांचोपत कहता है, क्या ही धन्य है वह मनुष्य जो तुझे से शक्ती पाता है, और वे जिनको सियोन की सडक की सुधी रहती है, क्या ही धन्य है वह पुरुष्य जो तुझे से शक्ती पाता है, blessed is the man whose strength is in you in whose heart are the ways of them क्या ही दन्न है वह मनुश्य जो तुझे से शक्ती पाता है हालेलुया और वह यसे सियोन की सड़के सुधी रहती है वे लोग रोने की तरही में जाते हुए उसको सोते का स्थान बनाते हैं वाव अमीन फिर बरसात की अगली वरिष्टी उनमें आशीश ही आशीश उप जाती है आलेलुया प्रभू का वचन कहता है जो मनुश्य तुझे से परमेशर से शक्ती पाता है अर्थात शक्ती कैसे पाई जाती परमेशर से जब आप उसके चर्णों में उठते से ही बैट जाओ बोर को उठ जाओ बोर को वचन कहता है सांज को बोर को दो पहर तीनों पहर में दुआई दूँगा कराता रहुँगा वो मेरा शब्द सुन लेगा परबू को वचन कहता है जो निरन्तर उसकी बाठ जोते हैं वे नया बल प्राप्त करते जाएंगे क्या इधन्य मनुश्य जो तुझ से शक्ती पाता है और वे जिसे सियोन की सड़क, सियोन अर्थात परमेशे की उपस्तिती, उसकी सड़क अर्थात परमेशे की उपस्तिती में जाने का मार्ग, उसकी सुधी रहती है, मतलब उनको पता है परमेशे की प्रजन्स में कैसे जाना है, उनको अदत है, वो निरंतर जाते हैं, वो निर पर्मेश का वचन कहता है वे रोने की तरहीं में जब जाएंगे तो उसे सोतों का स्थान बना देंगे हालेलुया और प्रभु का वचन कहता है बरसात की अगली वरष्टी उनमें आशीश यापशीश उपजाएगी हालेलुया पर्मेशर आपको ऐसा बनाएं मुझे ऐसा बन और हमेशियोन की सड़क पर्मेश्य की उपस्तिती के हमेशा सुधी रहे हम निरंतर बने रहे ओ पर्मेश्य की प्रिसेंस में आते जाते रहे जब हम ऐसा करेंगे जब पर्मेश्य का अनुग्रे हम पर ऐसा होगा तो हम जब रोने की तरही में रोने की तरही का मतलब होता ह बहुत कठिन परिस्ति बहुत विपरीत परिस्ति रोने की तराई में जब हम जाएंगे तो वहां भी सोते फोट जाएंगे हमारे जाने से क्योंकि हमारी लाइफ में परमेश की ऐसी प्रिजन्स होगी और प्रबुका वचन कहता है फिर बरसात की अगली वरिष्टी उसमें ब परमेश को अपना मुँ दिखाएगा परमेश करें कि ये वचन हमारे अंदर जीवित हो जाए कि हम परमेश से बल तो पाएं लेकिन उस बल के उपर बल और उस बल के उपर बल उस बल के उपर बल उस महिमा के उपर महिमा उस महिमा के उपर महिमा उस महिमा के उपर महिमा उ तेज के उपर तेज उस तेज के उपर तेज पाते जाएं। परमेशर करें वल्डपर पाते जाओं। अटापद है से नौ के परमेशर यहवा। मेरी प्रार्तना सुन हे याकूब के परमेशर कान लगा। हे परमेशर हे मेरी ढाल द्रश्टी कर अपने अभिशिक्त का मुँ देख, हालेलुया, परमेशर से यहाँ पर प्रार्तना की जारी है, हे परमेशर मेरी प्रार्तना सुन, हे याकोब के परमेशर कान लगा, हे परमेशर मेरी ढाल द्रश्टी कर अपने अभिशिक्त का मुँ देख ले, हलिलुया, प्रार्थना भी अवश्चक है, इंतजार के साथ साथ, कीप ऑन प्रेंग, अपने अंतर प्रार्थना करते रहें, दस वपत कहता है, क्योंकि तेरे आंगनों में का एक दिन और कहीं के हजार दिन से उत्तम है, दोष्टों के डिरों में वास करने से अप यहोवा अनुग्रे करेगा और महिमा देगा, और जो लोग खरी चाल चलते हैं, उनसे वह कोई अच्छा पदार्त रखना छोड़ेगा, प्रभू कौचन कहता है, यहोवा क्या ही दन्य है, वह मनुश्य जो तुझ पर भरोसा रखता है, आमीन, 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 हालेलुया, प्रभू करें कि हम सब उस पर भरोसा रखने वाले हो जाओें, हम क्या ही धन्य मनुश्यों की गिंती में आजाएंगे, प्रभू का वचन गहता है, तेरे अंग्नों में का एएक दिन और कहीं की हज़ार दिन से उत्ता में, हालेलुया, क्या आप उसके आंग्नों में एक द गए हो जहां आप परमेश्य की उपस्तिती में गुम हो गए हो जहां आप और परमेश्य की बीच में कोई ना आया हो जहां आपके उपरमेश्य की बीच में आप स्वैम भी ना आया हो ना आपका प्राण ना आपकी जाबदारी ना आपकी पतनी ना आपकी सेवा ना आपका क आपका कुछ ना 아कें बच्चे ना कारें ना आपके कुई भी चीज़ें कुछ भी नहीं खुदा और ऑप और उर कुई नहीं प्रभु का ऊचन कहता है तेरे आंगनों में का एक दिन और कंदर हम आ शाही दरिया दुस्तोंके डेरें मेवास करने से अपने परमेश की भवन की डेवडी पर खड़ा रहना ही मुझे अधिक भावता है वाओ आमीन यह वो शक्स है जो खुदा के उपस्तिति में निरंतर बैटता है यह वो शक्स है जो खुदा के भवन में खड़ा रहता है और उसी की लालसा रहती है उसी की अब बिलाशा रहती है उसी की चाह रहती है उसी की मांग रहती है उसी की उमंग रहती है खुदा तेरे आंगनों में का एक दिन और कहीं के हजार दिन से उत्ता में हालेलुया कि आपका यह नुबाव है नहीं तो आज ही खुदा से मांग लो आज ही मांग ले उससे कि वो तुझे अपने आंगनों में एक दिन बैठने दे हालेलुया तेरा जीवन बदल जाएगा मैं विश्वास करता हूँ खोदा का बच्चन जीवित है हालेलुया उसके आंगनों में का एक दिन और कहीं कि हजार दिन से उत्ता मैं जब तू परमेश्य की उपस्तिती में बैठे तो अपना द्वार बंद कर अपने अपने मुबाइल को बंद कर अपने लोगों से दूर हो जा दूर हो जा लोग काएंगे लोग तेरे मुपर उल्टी बाते करेंगे लेकिन तू तू उसके आंगनों में एक दिन बैठ कर तो देख हालेलुया तू बदल जाएगा तेरा नंत काल बदल जाएगा आमीन हालेलुया क्योंकि तू यह हजार दिन की ब्लेसिंग को देखेगा हजार दिन की उपस्तिती को देखेगा हजार दिन के सुखो को देखेगा हजार दिन के आनंद को देखेगा तू हजार दिन की सामर्द को एक दिन में देखेगा तू पहले के समान नहीं रहेगा प्रभु कवच्चन कहता दुष्टों के टेरों में वास करने से परमेश्य के भवन की डेवडी पर ख़ड़ा रहना मुझे अधिक भावता है हालेलूइया उसके भवन की गेट पर ही मैं ख़ड़ा हो जाऊ वो मेरे लियोत्तम है आमीन 11 पद क्योंकि यहोवा परमेशर सूर्य और धाल है हालेलूइया हालेलूइया परमेशर को सूर्य कहा गया कोई उसके तेज़ को सह नहीं सकता वचन कहता है परमेशर में मुसा से कहा मनुश्य परमेशर को देख कर जीवित नहीं रह सकता मुसा तू मुझे देखना तो चाहता है लेकिन संबव नहीं है कि तू जीवित रह हालिलूया आमेन कैसा महान खुदा है हमारा जो इतना सामर्थी है परमेशे के विशह में तो आप जितना बोलो उतना कम है अनंतकाल भी कम है उसे जीने के लिए परमेशे सुर्य और ढाल है God is a sun for Lord God is a sun and shield खुदा सुर्य और ढाल है जब शात्रू आपके उपर चड़ाई करे बस इतना बोलना परमेशे सुर्य और ढाल है हालेलूया खुदा का तेज आपकी लाइफ में प्रकट होगा अन्दकार धूल की माफिक उड़ जाएगा और सुरक्षा ऐसी आएगी कोई भी अन्दकार उस सुरक्षा को पार नहीं कर पाएगा क्योंकि परमेशर यहोवा सुर्य और ढाल है हालेलूया ना सिर्फ वो सुर्य और ढाल है बल्कि परमेशर अनुग्रे भी करता महिमा भी देता और जो खरी चाल चलते हों उत्तम से उत्तम अच्छे से अच्छे पदार्त देता है और एक भी अच्छी वस्तू वजन कहता उनसे वह कोई अच्छा पदार्त रख ना छोड़ेगा, हालिलुया, ज्यों पदार्तों के पीछे पढ़े हम तो अपने खोदा का ही नाम लेंगे, उसी की और देखेंगे, उ उसी को खोजेंगे, उसी को मांगेंगे, वो ही हमारी चाह होए, वो ही हमारा जीवन हो, वो ही हमारा वर्तमान हो, वो ही हमारा भविश्य हो, वो ही हमारा आदी, वो ही हमारा आंत, वो ही हमारा जीवन है, जीवन का हर शेत्र उसी का है, हम उसमें वो हम में हैं, और उसकी उपस से होंगे आमीन हालेलुया है सेनाओं के यहवा क्या ही धन्य है वह मनुष जो तुझे से तुझे से तुझे से मनुष्यों से नहीं अपनी युगिताओं से नहीं तुझे से शक्ती पाता है तुझे से शक्ती पाता है वो तुझ पर भरोस रखता है क्या ही धन्य हो मनुष ज तब जब जब ये वचए तो ऐसा है कि मैं बस इसे पढ़ते रहух इसके बारे मैं बोलता रहूँ, अभी मैं फिर से पहले से चालू कर दूँगा, फिर से ब्लेसिंग आनी चालू हो जाएगी, हालेलुया, इतना अच्छा वच्छान है मेरे प्यों, अपने जीवन में एक चीज़ को कभी नजर अंदाज मत करना, खुदा का वच्छान, वो ही तीपक है, वही उज्जाला है, वही तेज है, वही जीवन है, प्रभु कहोचन कहता है, सिक्षा को अंसुनी नहीं करना, क्योंकि वही तेरा जीवन है, इंस्ट्रक्शन को पीछे नहीं करना, क्योंकि वही तेरी लाइफ है, वच्छन, the word of God is your life, word of God is your life, the word of God is your life, आमीन, ह और उसे ग्रहंड करो, वो आपके अस्तित को बदलेगा, कितना अच्छा है, मेरी ते चाहरी मैं फिर से चालू कर दूँ, बजन 84 का एक कहता है, सेनाओं के यहवा, तेरे निवास क्या ही प्रीय हैं, वाओ, आमेन, क्या ही प्रीय हैं, कितने प्रीय हैं, कितने अच्छे हैं, मेरा प्राण बस उन्ही की लालसा करता है, क्योंकि आगे क्या लिखा है, मेरा प्राण यहोवा के आंगनों की अभिलाशा करते करते मुर्चित हो गया, मैं फेंट होने लगा, फेंट होने लगा, वाओ, मुर्चित होना मतलब मुर्चित कैसे होते पता है, मुर्चित होने क कि यहोवा है मेरे राजा और मेरे परमेशर तेरी वेदियों में गौरया ने अपना बैसिरा सूपा बेनी ने अपना गोसला बना लिया है कि अपने बच्चे रखे ओ मेरे प्यों कभी ऐसा दिन ना देखना पड़े आपको कि आप ये कहो कि प्रभू मुझसे लगी तो वह ब परमेशर की पस्तिती को खो देते हो जब आप उसे मिस करते हो तब आपको जलन होती काश में उस बात को नहीं खोता उस अस्थान को नहीं खोता उस जगे को नहीं खोता उस सिहांसन को नहीं खोता उस उस पस्तिती को नहीं खोता उस पहाड से में नीचे नहीं जाता हालेल लिए अफरभु ना करे कभी आपकी जेवन में सहो प्रभु का वचन कहता है क्या जन्य वे जो तेरे भवन में रहते वे तेरी स्थूती निरंटर करते रहेंगे कर्ण टीनू पर मेंशे कि करना इसलिए निरंटर उसकी स्थूती करते रहोगे अपने आप उठा लिए था अपनीलरी आइसे आत्म सिति में पहुँ जहांगे जहां धर्ति पर रहते हो वे पर्मेशें के उप सति में वास किये रहो raty हालेều या और आप उसे ही शक्ति पाओगे बचन कहता है वे जिनको सियोन की सड़क की सुधी रहती है वे रोने की तरही में होते हुए भी उसे सोतों का स्थान बना देते हैं आमीन, हालेलुया, बल पे बल पाते हैं, आमीन ए प्रातना सुनने वाले पर में शाकान लगा, अभी शिक्त की और मुफेर और प्रभु का वचन कहता है, उसके आंगनों में का एक दिन और कहीं के हजारों हजार दिन से उत्ता मैं, सच में मेरे प्रियों, यह मैंने जिया है, आप भी जिये और मैं शास करता है, हम में से कई लोगों ने इस चीज़ को जिया है, व्याशिशे ज़रूर हुए हैं, परमेशा की प्रिजन से, परमेशा सूर्य और ढाले अनुग्रे करेगा, मैं मा देगा, हालिलूया, क्या इदन्य वा मनुष जो तुझ पर भरोसा रखता है प्रभु का वचन कहता है, तेरे वचन मेरे मुह में मधू से मीठे लगे, हालिलूया, प्रभु का वचन कहता है, मैं अपने पाओं को मलाई से दोया करता था, प्रभु का वचन कहता है, हालिलूया, पत्थर भी मुझसे वाचा बांद लेते थे, मुझसे वादा करते थे, हम तुझे ढोकर महीं देंगे जब आप खुदा के वच्चन में चलते हो वच्चन को पाते हो परमिश्र से प्रेम करते हो उससे लिपते रहते हो मेरे प्रियों आपका जीवन हालेलुया क्या शब्द है उसके लिए ऐसे धन्य जीवन हो जाता है जिसके लिए कोई शब्द नहीं धन्य हो क्या ही धन्य हो जाओगे आप जब आप ऐसा करोगे परमिश्र आपको ब्लेस करें मेरे शास करता हो आप आशिश्यत हो प्रभू आपको उठाए बढ़ाए आशिश्यत करें आपके जीवन में आपके परिवार में आपके खतों में आपकी जरूरतों में परमिश्र आजाए आमीन हालेलुया क्योंकि आपको पैसे की नहीं आपको पैसे की जगे परमिश्र की उपस्ति की जरूरत है आपको भूजन की नहीं परमिश्र की वचन की जरूरत है आपकी हर जरूरत की आपूरती परमेशर स्वैम है जब आप उसे मांग लोगे उसे पालोगे तो आप सब कुछ पालोगे हालेलुया अमीन हालेलुया हालेलुया परमेशर के वच्चन की चाहा रखो हालेलुया इस्राइलियु की तरह बटेरें खाना बंद करो अर्थात ठीक है संसार में रहते हैं, बोजन करते हैं, सारी चीजे करते हैं लेकिन परमेशे के मन्ना को तुछ मत जानो कभी वचान को पढ़ो उसे तुछ मत जानो, हालेलुया वचान में यह नहीं लिखा कि मुसा ने बटेरे खाई मुसा तो मन्ना खाया करते थे और परमेशे का वचान कहता है बुड़ा बुड़े बुड़ा पे में भी उनके बेल नहीं घटा, उनके आँखों की रशनी कम नहीं हुई परमेशे के तेज में थे खुदा का मन्ना आपको भी नया बल दे बनना नया सामर्द अभिशेक दे उसका मन्ना आपको संभाल ले उसका मन्ना आपके देह में बल लेकर आए हड़ी हरी भरी करे चहरे और आखों में नूर और तेज और दमक को लेकर आए हालेलुया परमेशे का वच्चन लोगों के मुँ से बोले गाए आपके विरोध में श्राप को वापिस से लिखकर करेक्ट करें कि आप धन्य रहोगे आप आशिशित रहोगे आप महिमा पाओगे आप भाग्यवान होगे परमेशे आपको आशिशित करेगा आपको बढ़ाएगा लोगों ने कुछ कहा उससे बड़ा परमेशे का वच्चन है लोगों के श्राप तो धर्ती के है परमेशे का वच्चन स्वर्गी वच्चन है जो आकाश से आया है हमारे मद्द में स्वर्ग से हमारे बीच में उत्रा जो साथ बारताया हुआ है कोई सा श्राप इस वच्चन के आगे ठहर नहीं सकता परमेश्य का वच्चन कहता है आप ब्लेज्ड होगे आप ब्लेज्ड होगे आप उन्नति करोगे आप ने अबल पाओगे आप अभी शेक पाओगे आप सामर्थ पाओगे आप अभी शेक बरदान पाओगे परमेश्य का दिभुद्ध महिमा करोगे, मैं विश्वास करता हूँ आप आशिशित हो गए हो, ईश्यू मुस्य जी के नाम में जुआ को मांगते हैं, आमीन, प्रभु आपको आपके परिवार को, आपके खराने को, आपके खत्तों को ब्लेस, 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 ब्लेस करें, किसी का आत्म आपने मुझे इस्तिमाल किया, मैंने तो बूला ही नहीं प्रभु, हमने तो बस बड़ा था, और आपने हमें आशिशित कर दिया, हमने बस उसको पड़ा, और प्रभु आपने इतना धन्य हमें कर दिया, अंदर से चार्ज कर दिया, हमें बल दे दिया, सब कुछ आपने कि हम आपको सारी महिमा देते हैं क्योंकि प्रभु जी वचा नहीं इतना अच्छा है मेरे प्रभु जी की मूर्ख भी बोले तो प्रभु जीवन मिलता है धन्य वाद देते हैं खुदावन प्रभु आपके नाम की तारीफ और महिमा गाते हैं आपकी बढ़ाई करते हैं खुदावन प्रभु जी हम कुछ नहीं कि वलाब हैं जो आपका वच्छाने मेरे प्रभु इतना अच्छा है प्रभु ओ पिता हमें से हरे को ऐसा बना कि उसे वैसे ग्रहन कर सकें जैसा वो है आपकी नाम की महिमा हो इन बच्छों का हफ्ता शिशे तो ईशublik नामे बelस करते हैं शडरू नस्टो आपकी महिमाईन के जीवन बेल्स करते हैं इशु मुस्ए जी के नामे जुआ को धनिवाद के साथ मांगते हैं पवितरा अत्मा परमीश जी प्रभु एष्यु मुस्ए जी के सकूँ जबी दिन आपका फास रहता हफते में एक दिन फास रगर किये और मुझे पर्सनली मेसेज करिए कि मेरा एक दिन फास रहता उस दिन मैं आपके लिए प्रात्ना करूँगा और उस दिन आप अपनी लाइफ में परमेशी के अद्बुतकार को देखोगे यदि आमीन गद्ब्स यॉल